हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी Bihar स्टेट के अंदर अपना Residence Certificate यानी domicile certificate यानी niwas praman patra Online अप्लाई करके ईजिली बनवाना चाहते हैं तो कैसे आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके अपना domicile certificate यानी Residence Certificate को ऑनलाइन बनवाना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, Residence Certificate Online बनवाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर के अंदर सर्च करना है आपको RTPS।
सर्च करने के बाद देखिए आपके सामने तीन लिंक आते हैं, RTPS 3, RTPS 2, RTPS 1। यहाँ पे देखिए RTPS 3 आपका होम पेज रहेगा आपकी वेबसाइट का, RTPS 2 आपका रहेगा फॉरगेट Passward करने के लिए और RTPS 1 रहेगा आपका रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो हम यहाँ पे RTPS 3 के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए हम लोक सेवा एवं अधिकार एवं अन्य सेवा की मेन वेबसाइट पर जाएंगे, जो कि रहेगी हमारे यहाँ पे service online dot Bihar dot G O V dot in. साथ ही इस वेबसाइट की URL का लिंक मुझे वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके वीडियो के लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। आप देखिए दोस्तों, इस वेबसाइट पे आ जाने के बाद अब सबसे पहले आपको कोई भी सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको करना होगा फिर रजिस्ट्रेशन। अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आप डायरेक्ट लॉगिन करके अपने सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप अपने login आईडी भूल चुके हैं, यानी जो आपने जो रजिस्ट्रेशन करते वक्त अपने जो login आईडी क्रिएट किए थे वो भूल चुके हैं, तो आप उसको फॉरगेट भी कर सकते हैं अपने Passward को यहाँ पे। तो अगर आप इस वेबसाइट पे फर्स्ट टाइम आए हैं, आप कोई सर्टिफिकेट के लिए फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए राइट साइड में ऑप्शन मिलता है आपको नागरिक अनुभाग। इसमें आपको ऑप्शन मिलता है खुद का पंजीकरण। इस ऑप्शन में आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने एक विंडो ओपन होगी, इसमें आपको रजिस्टर करना है योर सेल्फ। तो सबसे पहले आपको अपना फुल नेम फिल करना है, जो भी आपका नेम है डॉक्यूमेंट में आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। अपनी वर्किंग ईमेल आईडी आपको फिल करनी है, वर्किंग मोबाइल नंबर फिल करना है जो आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, वही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको यहाँ पे फिल करनी है। इसके बाद आपको अपना Passward फिल करना है, जो भी आप अपना Passward रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे Passward फिल कर लीजिएगा। स्टेट सेलेक्ट करना है जो कि Bihar रहेगा आपका। इसके बाद हमें स्क्रॉल करना है, राइट कैप्चा फिल करना है और फिर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है।
साथ ही दोस्तों बात करें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कौन-कौन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कोई भी कर सकता है, यानी फैमिली मेम्बर में कोई भी एक पर्सन रजिस्ट्रेशन कर लीजिए और फैमिली अदर मेंबर का भी यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है अपनी सेम आईडी से।
सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक नोटिफिकेशन आएगा, जिसमें यहाँ पे आपको मेंशन किया जाएगा कि आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे एक OTP सेंड किया जाएगा जो 15 मिनट्स के लिए वैलिड होगा। तो अब हमें यहाँ पे अपना OTP यानी मोबाइल OTP और यहाँ पे ईमेल OTP को यहाँ पे वेरीफाई करना है। इसके लिए हमें ओके के ऑप्शन क्लिक करना है। तो अब आपको अपनी ईमेल आईडी चेक करनी है। ईमेल आईडी पे देखिए आपको एक OTP आएगा जिसको आपको एंटर OTP यानी ईमेल OTP के ऑप्शन में आपको फिल कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे भी एक OTP सेंड किया जाएगा जिसको आपको मोबाइल OTP के ऑप्शन में फिल कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है OTP थोड़ा लेट आता है, क्योंकि जो वेबसाइट पे हैवी लोड होने के कारण जो आपका OTP थोड़ा लेट आ सकता है। तो आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो इसलिए आपको वेट करना होगा या फिर कुछ टाइम बाद जब आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने OTP फिल कर लिया। इसके बाद मुझे यहाँ पे वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
वैलिडेट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए हमारा रजिस्टर लॉगिन आईडी यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं, यानी हमारा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब हमें यहाँ पे अपने लॉगिन करना है। तो यहाँ पे देखिए राइट साइड में टॉप में हमें ऑप्शन मिलता है लॉगिन का। इस ऑप्शन में हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारे सामने कुछ इंस्ट्रक्शन यानी सावधानियाँ यहाँ पे शो करती है। ये सबसे पहले आपको इंस्ट्रक्शन शो करता है, आपको जो अपना ब्राउज़र यूज करना है, जैसे मोजिला फायरफॉक्स यूज कर रहे हैं या फिर क्रोम यूज कर रहे हैं, वो आपको लेटेस्ट वर्जन यूज करना है। साथ ही हमारे ब्राउज़र के अंदर पॉपअप का ऑप्शन आता है, वो हमारा इनेबल होना चाहिए यानी अलाउ होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं देखिए मैं क्रोम यूज कर रहा हूँ, गूगल क्रोम यूज कर रहा हूँ। उसमें पॉपअप इनेबल करने के लिए सेटिंग के ऑप्शन में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद जाना है मुझे यहाँ पे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन में। इसमें जाने के बाद देखिए हमें जाना है, स्क्रॉल करना है और जाना है साइट सेटिंग के अंदर। साइट सेटिंग के अंदर जाने के बाद देखिए हमें स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद देखिए हमें ऑप्शन मिलता है यहाँ पे एक पॉपअप का, यानी पॉपअप एंड रीडायरेक्ट। इस ऑप्शन में हमें क्लिक कर लेना है और देखिए हमारा पॉपअप हमारा डिसेबल रहता है तो इसको हमें अलाउ कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने गूगल क्रोम के अंदर आपको दिखाया कि कैसे आपको पॉपअप इनेबल करना है। सेम तरीके से हम मोजिला फायरफॉक्स के अंदर भी अपना पॉपअप इनेबल कर सकते हैं अगर आप इस वेबसाइट का यूज कर रहे हैं। सेकंड
इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दी गई है, अगर आप इस वेबसाइट का यूज कर रहे हैं और किसी सर्विस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र की हिस्ट्री को क्लीन कर लेना है। इसके बाद ही आपको किसी सर्विस के लिए अप्लाई करना है। थर्ड ऑप्शन मिलता है यहाँ पे आपको अपना नेम जो आप सर्विस के लिए अप्लाई करेंगे उसमें हिंदी में फिल करना होगा। तो जैसे आप इंग्लिश में नेम फिल करेंगे और स्पेस देंगे तो आपका नेम हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन जो यहाँ पे दिया गया है जो कि इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी सर्विस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए आपको किसी भी सेवा केंद्र पर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ऑनलाइन ही अपने डॉक्यूमेंट के लिए अप्लाई करेंगे और ऑनलाइन ही आपका डॉक्यूमेंट बन के रेडी हो जाएगा। यानी जो भी आप सर्टिफिकेट या किसी सर्विस के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका ऑनलाइन ही आपका बनेगा और ऑनलाइन इसको आपको डाउनलोड करना होगा। तो डाउनलोड करने के लिए आपको काफ़ी तरीके दिए गए हैं। जो आपका सर्टिफिकेट है, डॉक्यूमेंट है, वो आपको ईमेल के थ्रू भी आपको सेंड किया जाएगा। उस पर आपको लिंक होगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल पर भी आपको एक लिंक सेंड किया जाएगा, उस पर क्लिक करके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिजी लॉकर से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वेबसाइट पर लॉगिन रजिस्ट्रेशन करने के बाद वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दी गई है, इंस्ट्रक्शन आप रीड कर सकते हैं। इंस्ट्रक्शन रीड करने के बाद अब हमें क्लिक करना है लॉगिन के लिए आगे बढ़े के ऑप्शन पे। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे लॉगिन पेज पे जाने के बाद पूछता है लॉगिन आईडी। तो यहाँ पर हमारी लॉगिन आईडी क्या रहेंगी। देखिए दोस्तों, जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था तो आपने एक ईमेल आईडी फिल की थी और एक मोबाइल नंबर फिल किया था। तो हमारा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी हमारा लॉगिन आईडी है। आप किसी भी एक चीज़ को इसमें यहाँ पे फिल कर सकते हैं लॉगिन आईडी के अंदर, चाहे आप मोबाइल नंबर फिल कर सकते हैं या फिर आप ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं। लॉगिन आईडी फिल करने के बाद आपको अपना पासवर्ड फिल करना है जो आपने क्रिएट किया था। अगर आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करके अगर आप मोबाइल नंबर ले में फिल किया है तो आप अपना यहाँ पे ओटीपी सेंड कर सकते हैं अपने मोबाइल नंबर पर। तो ओटीपी से भी आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपना पासवर्ड फिल किया है। पासवर्ड फिल करने के बाद हमें देखिए राइट कैप्चा फिल करना है और फिर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करके हमें लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करके लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद देखिए हम डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। डैशबोर्ड पे देखिए हमें राइट साइड में टॉप कॉर्नर पे हमें मिलेगा, यहाँ पे हमारी प्रोफाइल शो करेगी, जिसना प्रोफाइल से हमने यहाँ पे अपना लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ पे शो कर जाएगा। साथ में देखिए अबाउट सर्विस प्लस यानी वेलकम टू सर्विस प्लस, उस जो हमारा डैशबोर्ड है उसके बारे में यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दी गई है कि आप यहाँ से कौन कौन सी सर्विस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे इंस्ट्रक्शन रीड कर सकते हैं अच्छे से यहाँ पे अब वेलकम टू सर्विस प्लस के रिगार्डिंग।
अब देखिए दोस्तों, Residence Certificate को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको लेफ्ट साइड में मेन्यू के ऑप्शन में जाना है और सेकंड ऑप्शन मिलता है अप्लाई फॉर सर्विसेज। यहाँ पे व्यू ऑल सर्विस अवेलेबल के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए जितनी भी सर्विस के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं वो आपके पे शो कर जाएंगी। तो यहाँ पे हमें सर्विस नेम के 55 ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो अब हमें सर्च के ऑप्शन में जाना है और सर्च करना है रेजिडेंस। रेजिडेंस सर्च करने के बाद देखिए हमारे सामने तीन ऑप्शन आ जाते हैं, जिसमें हमारा फर्स्ट ऑप्शन आता है issuance of residence certificate at DM level, second option मिलता है हमारा आरओ लेवल और थर्ड ऑप्शन मिलता है हमारा एसडीओ लेवल। तो हमें कौन से सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना है, तो यहाँ पे हमें सेकंड ऑप्शन के लिए अप्लाई करना है, जो कि हमारा issuance of residence certificate at RO level यानी रेवेन्यू ऑफिसर लेवल के ऑप्शन को हमें क्लिक कर लेना है। इसी से ही आपको अपना Residence Certificate यानी domicile certificate या फिर इसको हम बोलते हैं niwas praman patra, तो हमें यहाँ पे इसी ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपने Residence Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो आप भी आरओ लेवल के ही ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा और अपने सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा। तो मैं इस ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और इस ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। अब हमें यहाँ पे एप्लीकेंट की पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी होगी, यानी जिसके नाम से आप अपना यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। मान लीजिए आपने लॉगिन आईडी रजिस्ट्रेशन तो अपने नाम से किया है, तो और अपने फैमिली में किसी पर्सन का आप यहाँ पे ऑनलाइन Residence Certificate बनाना चाहते हैं तो आपको उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। तो यहाँ पे पर्सनल डिटेल के अंदर हमें सबसे पहले एप्लीकेंट का जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर पुरुष है, स्त्री है या फिर अदर जेंडर है, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं फीमेल जेंडर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको सैल्यूटेशन यानी अभिवादन सेलेक्ट कर लेना है। अभिवादन सेलेक्ट करने के बाद हमें अपने कैंडिडेट यानी एप्लीकेंट का नेम फिल करना है। नेम आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में फिल करना है। तो जैसे हम इंग्लिश में अपना नेम फिल करते हैं और स्पेस देते हैं तो हमारा हिंदी में नेम अपने आप यहाँ पे फिल हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपको अपना फुल नेम अपने यहाँ पे एप्लीकेंट का फिल कर लेना है जो डॉक्यूमेंट में होना चाहिए। इसके बाद आपको नेम ऑफ फादर्स का नेम आपको फिल कर लेना है एप्लीकेंट का। सेम तरीके से आपको मदर्स का नेम फिल करना है एप्लीकेंट का। अगर जो आपका कैंडिडेट है यानी एप्लीकेंट है वो मैरिड है तो उसके हस्बैंड का नेम आप यहाँ पे लिख सकते हैं, अदरवाइज इस ऑप्शन को आपको स्किप कर सकते हैं, ये आपको मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद हमें एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर फिल करना है। तो मोबाइल नंबर आपको वही फिल करना है जो वर्किंग में होना चाहिए। इसके बाद हमें यहाँ पे एप्लीकेंट का ईमेल आईडी फिल कर देना है जो कि मैंडेटरी नहीं है, तो आप इसको फिल करना चाहे तो फिल कर सकते हैं, अदरवाइज इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको एड्रेस फिल करना है एप्लीकेंट का। इसमें सबसे पहले स्टेट आपका Bihar रहेगा। इसके बाद ऑप्शन मिलता है आपका यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है एप्लीकेंट का वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमें अपना एप्लीकेंट का सब डिवीजन यानी अनुमंडल यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, वो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ अपने कैंडिडेट का। इसके बाद आपको ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ब्लॉक आता है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है जो कैंडिडेट है वो कहाँ पे रहता है, यानी ग्राम पंचायत में रहता है, यानी गांव के अंदर रहता है ग्राम पंचायत सेलेक्ट कीजिए। अगर नगर के अंदर सिटी के अंदर रहता है नगर निगम के अंदर सेलेक्ट कीजिए। नगर नगर परिषद के अंदर रहता है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर नगर पंचायत के अंदर रहता है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं अपने टाइप ऑफ लोकेलिटी जो बॉडी है कहाँ पे मेरा एप्लीकेंट रहता है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको अपना वार्ड संख्या यहाँ पे फिल करनी है। आप वार्ड संख्या कहाँ से पता चलेगी कि आप किस वार्ड के अंदर रहते हैं, तो आपकी फैमिली में किसी भी का भी एक वोटर आईडी कार्ड बना होगा, उसमें आपको चेक करना है, उसमें आपका वार्ड संख्या आपको देखने को मिल जाएगा, वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। इसके बाद आपको ग्राम पंचायत यानी विलेज पंचायत यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी आपकी ग्राम पंचायत पड़ती है। क्योंकि मैंने यहाँ पे ग्रामीण सेलेक्ट किया है इसलिए मेरा ग्राम पंचायत का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका नगर निगम सेलेक्ट करते हैं तो आपका यहाँ कुछ और ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे मुझे अपना ग्राम का नाम या फिर मोहल्ले का नाम यहाँ पे दे देना है। इसके बाद मुझे अपना यहाँ पे फिल करनी है यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का नेम, तो जो भी आपका पोस्ट ऑफिस का नेम है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद हमें एप्लीकेंट का जो नियर बाई पुलिस स्टेशन पड़ता है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। थाना का नाम आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। पिन कोड आपको यहाँ पे फिल कर देना है। पिन कोड फिल करने के बाद अब हमें एप्लीकेंट की यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करनी है, जो कि हमारी सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, यानी फ़ोटो पर आपका क्रॉस साइन होना चाहिए आपके कैंडिडेट का जो एप्लीकेंट है उसी की सॉफ्ट कॉपी आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। जो फॉर्मेट रखना है वो जेपीजी रखना है और मिनिमम साइज हमारा फाइल का बीस के बी होना चाहिए। तो जल्दी से मैं अपना फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। तो मैंने देखिए कैंडिडेट का फ़ोटो अपलोड कर दिया है। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको आधार नंबर का, तो यहाँ पे आप आधार नंबर फिल कर सकते हैं कैंडिडेट का, तो इस ऑप्शन को आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हमें स्क्रॉल करना है और ऑप्शन मिलता है हमारा यहाँ पे अन्य का, यानी अदर का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपसे पूछता है टाइप ऑफ रेजिडेंस, यानी जो आपका एप्लीकेंट है वो Bihar के अंदर स्थायी रहता है यानी परमानेंट रहता है या फिर टेम्प्रेरी रहता है, वो ऑप्शन आपके पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं स्थायी सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आवेदन का प्रकार देना है, यानी आप जो Certificate अप्लाई कर रहे हैं वो किस उद्देश्य से कर रहे हैं, यानी Certificate अप्लाई करने का रीज़न आपको यहाँ पे मेंशन करना है, जिसमें आप स्कूल एडमिशन यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं या फिर जॉब के लिए आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। जो भी आपका रीज़न है वो आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। इसके बाद आपको सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपको यहाँ पे शो करेगा, जिसमें आपका सेल्फ यहाँ पे डिक्लेरेशन आपको शो करेगी, जिसको आप रीड कर सकते हैं। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा एक्सेप्ट रहता है, यानी यहाँ पे I agree के ऑप्शन पे टिक रहता है। अगर ये आप I agree के ऑप्शन पे टिक नहीं है तो इसको आप टिक कीजिएगा। टिक करने के बाद देखिए हमें स्क्रॉल करना है और फिर राइट कैप्चा यहाँ पे हमें फिल कर लेना है। राइट कैप्चा फिल करने के बाद हमें प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक पॉपअप आएगा, जहाँ पे आपको अपनी इन्फॉर्मेशन चेक करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे हमें ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारी जो इन्फॉर्मेशन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो हमने Certificate के लिए यहाँ पे अप्लाई किया है, उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो करेगी। इसको हमें एक बार चेक कर लेना है। सारी इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद हमें स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल जाने के बाद देखिए यहाँ पे हमें सबसे पहले अब यहाँ पे अपलोड करना है अपना एक डॉक्यूमेंट, यानी Residence Certificate हम ऑनलाइन जो अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए हमें यहाँ पे अपना एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना है, जिसमें हमारा एड्रेस मेंशन होगा। तो यहाँ पे हमें अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए क्लिक करना होगा। अटैच एन एक्सयोर के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे, जहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट में क्या क्या अपलोड कर सकते हैं, तो देखिए डॉक्यूमेंट में हम वोटर आईडी कार्ड अपलोड कर सकते हैं, अपना आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड कर सकते हैं, PAN card, passport upload कर सकते हैं और काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे वही डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जिसमें आपका एड्रेस मेंशन होगा और आपका नेम और जो आपके डॉक्यूमेंट में जो आपका सारा नेम करेक्शन जो आपने एप्लीकेशन फिल करते वक्त अपने पर्सनल डिटेल दी है उसमें आपका नेम आपका सही होना चाहिए, वही इन्फॉर्मेशन वाला डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैं आधार कार्ड का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और अपना आधार कार्ड का यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। तो डॉक्यूमेंट आपको पीडीएफ या जेपीजी फाइल में रखना है और मैक्सिमम साइज आपको हंड्रेड के बी तक यहाँ पे रखना है। जल्दी से मैं अपने यहाँ पे चूज फाइल के ऑप्शन में क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट यानी आधार कार्ड का डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। अपलोड करने के बाद हमें सेव एन एच डी के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड हो चुका है, आपको शो कर रहा है एन एक्स डी लिस्ट के अंदर आपका यहाँ पे आधार कार्ड ऑप्शन शो कर रहा है हमें। इसके बाद हमें सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब जैसे मैं सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, मेरी एक्नॉलेजमेंट स्लिप यहाँ पे जनरेट हो जाती है जिसमें मेरे कैंडिडेट की नहीं एप्लीकेंट की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो करेगी कि उसने Residency Certificate के अंदर अप्लाई करते वक्त क्या क्या अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन दी है वो यहाँ पे शो कर जाएगी। तो यहाँ पे आपको इसका प्रिंट आउट ले लेना है या फिर इसको पीडीएफ फाइल में सेव कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा Residency Certificate को ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, अब आपको वेट करना है टेन डेज का। जिस सर्टिफिकेट को बनने में मैक्सिमम टाइम लगता है वो दस दिन का टाइम दिया गया है। दस दिन के अंदर आपका ये सर्टिफिकेट बन के रेडी हो जाता है और इसकी अपडेट आपको मोबाइल पे और आपकी मेल आईडी पर मिलती रहेगी। और जैसे ही आप ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे सर्टिफिकेट के लिए, आपके मोबाइल पर एक एसएमएस आएगा जिसमें आपका एप्लीकेशन नंबर मेंशन होगा और साथ में उसकी डिलीवरी डेट आपको मेंशन होगी, यानी इस डेट तक आपका सर्टिफिकेट बन के रेडी हो जाएगा। वो आपकी फाइनल ड्यू डेट रहेगी, उस डेट से पहले भी आपका सर्टिफिकेट बन के रेडी हो सकता है। तो Residency Certificate को बनने में सिर्फ दस दिन का टाइम लगता है। अब आपको अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कैसे करना है, देखिए यहाँ पे मैंने लॉगिन हुआ अपनी अपने डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे हमें लेफ्ट साइड ऑप्शन मिलता है व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, इस ऑप्शन में हमें जाना है। इसमें देखिए फर्स्ट ऑप्शन में आता है हमारा ट्रैक एप्लीकेशन, इस ऑप्शन में क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद हम अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं, कौन कौन से सर्टिफिकेट के लिए आपने अप्लाई किया है वो इन्फॉर्मेशन आपके यहाँ पे शो कर जाएगी। लेकिन ये इन्फॉर्मेशन अभी अभी जो ऑप्शन है मेरा यहाँ पे अभी और यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे मैं अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक नहीं कर सकता है, थोड़ा इसमें यहाँ पे अभी अपडेट चल रहा है। लेकिन आपको यहाँ पे कुछ दिनों बाद आपको यहाँ पे अपडेट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप डायरेक्ट भी लॉगिन करने के बाद यहाँ से अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। साथ ही आप विदाउट लॉगिन किए भी अपना एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ फाइव टू टेन डेज़ का। तो देखिए दोस्तों आज पूरे सेवन डेज हो चुके हैं हमारे Residency Certificate को ऑनलाइन अप्लाई किए हुए। तो अब मैं देखिए RTPS के ऑनलाइन पोर्टल पे आ चुका हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमें अपने एप्लीकेशन को ट्रैक करना है, तो जाना है यहाँ पे हमें राइट साइड में नागरिक अनुभाग के ऑप्शन में। यहाँ पे हमें थर्ड ऑप्शन मिलता है आवेदन की स्थिति देखें, इस ऑप्शन में हमें क्लिक कर लेना है।
यहाँ पे आपको कुछ अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। सबसे पहले आपको अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, थ्रू एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर और थ्रू ओटीपी एप्लीकेशन डिटेल। तो यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट रखना है जो कि है थ्रू एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर। इस ऑप्शन जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आपसे आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर पूछता है। जब आपने अपना ऑनलाइन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया था तो वहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर आता है, उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। रेफरेंस नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे ट्रैक थ्रू यानी आपने जो डिलीवरी डेट है और या फिर आप सबमिशन डेट से आप यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। यानी एप्लीकेशन सबमिशन डेट जिस दिन आपने अप्लाई किया है वो डेट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। अदरवाइज आपका जो डिलीवरी डेट होता है, जो आपको एसएमएस के थ्रू आपको सेंड किया जाता है एक इन्फॉर्मेशन, इसमें आपकी डिलीवरी डेट होती है, वही डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पे मैं सबमिशन डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद हमें राइट कैप्चा फिल करना है और सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे आपको ऑप्शन ट्रैक करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको येस कर लेना है। येस करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। सबमिट ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है जो कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, इसमें आपको एप्लीकेंट का नेम फिल कर देना है, फादर्स का नेम फिल करना है, मदर्स का नेम फिल करना है और फिर सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए हमारी एप्लीकेशन का स्टेटस यहाँ पे शो करेगा, जिसमें आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर रहेगा, साथ ही नेम ऑफ द सर्विस रहेगा, साथ में अप्लाइड किसने अप्लाइड किया है सर्टिफिकेट उसका नेम रहेगा, अप्लाइड डेट रहेगी। साथ में देखिए यहाँ पे इन्फॉर्मेशन शो करेगी। तो यहाँ पे हमें लास्ट में देखना है, लास्ट स्टेप में, जो कि हमारा approval of verified true application के ऑप्शन को चेक करना है। इसमें देखिए जो हमारा स्टेटस है, अगर यहाँ पे डिलीवर शो कर रहा है, यानी जो सर्टिफिकेट के लिए हमने अप्लाई किया है वो हमारा बन के रेडी हो चुका है, अब उसको हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड आप यहाँ से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे Residence Certificate का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इस ऑप्शन में से आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपका सर्टिफिकेट देखिए एक न्यू विंडो ओपन होके इसमें डाउनलोड हो जाएगा। इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ तो देखिए ये आपका फाइनल सर्टिफिकेट रहेगा, इसका आपको प्रिंट आउट ले लेना है। तो एक तरीका आपका ये है कैसे आपको अपना Residence Certificate यानी मूल निवास डाउनलोड करना है। अब बात करते हैं दूसरे तरीके की। इसके लिए आपको वेबसाइट के होम पेज पे जाना है। होम पेज पे जाने के बाद देखिए आपको नागरिक अनुभाग के अंदर ही जाना है। यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड का। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है। जहाँ पे आपका सेलेक्ट सर्विस आपका RTPS ही रहेगा। एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेंट का नेम फिल कर देना है, जो कि इंग्लिश में आपको फिल करना है। इसके बाद आपको डाउनलोड सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे मैं डाउनलोड सर्टिफिकेट ऑप्शन में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट मेरा डाउनलोड हो जाएगा, जो कि पीडीएफ फाइल में है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये हमारा फाइनल सर्टिफिकेट रहेगा, जो कि Residence Certificate है। तो इस सर्टिफिकेट के अंदर आपका प्रमाण पत्र संख्या आपको शो करेगी, आपकी सारी इन्फॉर्मेशन शो करेगी, जो कि आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो आपने अप्लाई करते वक्त फिल की थी। साथ ही आपको स्क्रॉल करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर मिलेंगे, जिसने इस सर्टिफिकेट को वेरीफाई किया है उसके डिजिटल सिग्नेचर और डेट वगैरह मेंशन होगी। यानी इस सर्टिफिकेट पे आपको कोई मोहर या स्टैंप लगाने की ज़रूरत नहीं है, या फिर जिसने इसको अप्रूव किया है उसके सिग्नेचर कराने की ज़रूरत नहीं है। ये आपका फाइनल सर्टिफिकेट रहेगा। इसको आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब वगैरह में या स्कूल वगैरह में या जहाँ भी आप इसका यूज करना चाहते हैं इजीली कर सकते हैं। साथ ही बात करें इस सर्टिफिकेट की वैलिडिटी की, तो देखिए दोस्तों इस सर्टिफिकेट पे कोई यहाँ पे वैलिडिटी नहीं है कि ये एक साल के लिए वैलिड है, छः महीने के लिए वैलिड है।
ये सर्टिफिकेट हमारा लाइफ टाइम वैलिड रहेगा। साथ ही बहुत सी गवर्नमेंट जॉब में क्या बोलते हैं आपको कि जो आपको आपका domicile certificate यानी niwas praman patra है वो आपका करंट का बना होना चाहिए, तभी वो आपका वैलिड मांगते हैं। तो आप दोबारा से ही सेम तरीके से आप अप्लाई करके अपने domicile certificate या फिर niwas praman patra या फिर Residence Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से हम Bihar स्टेट के अंदर ऑनलाइन अप्लाई करके अपना Residence Certificate ईजिली बनवा सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। Thank you.